देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार दोस्तों, देशनीति में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जब जब लोकतंत्र के खतरे में आने की बात होगी, जब जब तानाशाही राज काबिल काबिज होने की बात होगी, तब तब हमारा देश, हमारे देश की सारी संस्थाएं, जनता, आप, हम, हर कोई दो भागों में बटेगा। ये तय है। ये दो भाग क्या होंगे? एक तो वो होगा जो इस तानाशाही रवैये या फिर कह लें कि जो लोकतंत्र को खतरे में डालने की बात कर रहे हैं, जिस पर आरोप लग रहा है कि ये लोकतंत्र के लिए खतरा है, उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे, उससे लड़ेंगे, ये जानते हुए कि ऐसा करने पर उनके खिलाफ बहुत सारी कार्रवाई हो सकती है, ये जानते हुए कि उनके जान भी जोखिम में आ सकती है, ये जानते हुए वो लड़ेंगे। एक हिस्सा तो ये होगा। दूसरा हिस्सा होगा जो खुद को इस शक्ति के सामने, ये जो शक्ति है, ये जो कलयुग का असुरी शक्ति जिसको कह सकते हैं आप, जो लोकतंत्र को खतरे में डाल रहा है, उसके सामने नतमस्तक हो जाएंगे, चरणों में लेट जाएंगे, ताकि जो उनकी असुरी शक्ति है वो उनका कवच बनकर हिफाजत कर सके। या कह लीजिए कि बस इस डर से उनके चरणों में लेट जाएंगे कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो जाए, या इस लोभ में उस उनके चरणों में लेट जाएंगे कुछ फायदा हो जाए। अब इसमें जो लोकतंत्र के जो कुल चार स्तंभ कहे जाते हैं, उसमें चौथा स्तंभ जो है ना, वो कब का लड़खड़ा चुका है। जो मीडिया, जिसको पत्रकारिता जगत, ये आम जनता गांव से लेके शहर तक हर कोई जान चुका है, हर कोई जानता है, जो इसे फॉलो भी करते हैं, जो इस गोदी मीडिया जिसको नाम दिया गया है गोदी मीडिया का, जो इसको फॉलो फॉलो भी करते हैं, दिन रात देखते हैं, वो भी जानते हैं कि हम इसलिए ये देखते हैं क्योंकि ये हमारी बात दिखाता है, क्योंकि वो अपने आप को समर्पित कर चुके हैं। इसलिए आज उसकी बात हम लोग जाने देते हैं, उसकी बात कम करते हैं। आज जो मुख्य बात है वो है तीसरे स्तंभ का, न्यायपालिका। क्योंकि जब खतरे में आने की बात हुई है लोकतंत्र की, तो लाजमी है कि यह भी दो हिस्से में बटेगा।
कोई हाई कोर्ट का जज कहेगा कि पिछले कुछ दिनों से मैं बीजेपी के संपर्क में था और बीजेपी भी मेरे संपर्क में थी, और जज के, हाई कोर्ट के जज के पद से रिजाइन देकर बीजेपी में शामिल हो जाएगा। और जब ऐसी घटनाएं होंगी, जब ऐसी घटनाएं होंगी और कोई राजनीतिक पार्टी कार्यरत न्यायिक संस्था में न्यायिक पद पे कार्यरत चेहरे को बुलाकर अपने पार्टी में बिठाएगा, उसे मिठाई खिलाएगा, उसे टिकट पकड़ाएगा, तो इसमें कोई दोहराई नहीं है कि देश के तमाम हिस्सों में, तमाम जगहों पर जो जज बैठे हैं उसमें से कई कई और इस फिराक में, इस कतार में लग जाएंगे। इस शक्ति के संपर्क में रहा जाए, क्या पता किस दिन किस्मत का पटरा खुल जाए और हमारे झोली में भी एक आध टिकट आ गिरे। कुछ ना भी सही तो रिटायरमेंट के बाद कुछ काम तो आ ही जाएंगे, कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। कुछ नहीं भी मिला तो कुछ गड़बड़ किए होंगे तो उससे बच जाएंगे। लेकिन दोस्तों खबर में आगे बढ़े उससे पहले जो है बीजेपी का एक ट्वीट आपको दिखाते हैं। ट्वीट में एक अमित शाह का फोटो भी है। वो ट्वीट क्या लिखा है, कांग्रेस की पॉलिसी ही है इस देश के दो टुकड़े होने चाहिए, साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया। लेकिन राहुल बाबा आप चिंता ना करें, अब भाजपा इतनी ताकतवर है कि कांग्रेस दूसरी बार देश का विभाजन नहीं कर पाएगी, हम देश के टुकड़े नहीं होने देंगे। ये बातें ऐसा नहीं है कि अमित शाह पहली बार बोल रहे हो, बीजेपी के नेता दिन रात इस तरह का बयान देते हैं, होम मिनिस्टर है देश के। लेकिन जो महत्वपूर्ण है इस ट्वीट में देखना वो है ये तस्वीर। अमित शाह ने ये बातें कहां पर बोली? एक पत्रकारिता के मंच पर। न्यूज 18 ये दावा करता है कि ये एक न्यूज चैनल है जो खबरें परोसता है, ये ऐसा दावा करता है। इसमें कितनी सच्चाई है ये आपको तय करना है। आप सोचिए, अमित शाह देश का गृह मंत्री, उसके मंच पर बैठकर बोलता है कांग्रेस की पॉलिसी है कि इस देश के दो टुकड़े होने चाहिए, साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया। अब पूरब पश्चिम तो भूल ही गए हैं, साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया। इनको कोई पढ़ाए, कोई चार पांच क्लास, पांच सात क्लास का जो है इतिहास का कोई किताब पढ़ाए इनको। ये तो देश के हीरो में भी सेलेक्टिव हो गए हैं, कुछ को अपना हीरो मानते हैं, कुछ को नहीं मानते हैं।
सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्होंने नेहरू जी के नेतृत्व में सारी रियासतों को एक किया और इतना बड़ा लोकतंत्र खड़ा किया भारत देश के रूप में, एक मीडिया मंच पर बैठ के आप अपने पार्टी प्लेटफॉर्म पे, अपने रैलियों में जितना चाहे झूठ बोलें, शर्म आता है, सर झुक जाता है जब एक मीडिया मंच से इस तरह से कोई पार्टी का नेता झूठ बोलकर चला जाता है और मीडिया मौन रहती है और उसको मंच प्रोवाइड करती है कि आइए आप झूठ फैलाइए, आप जनता को बरगलाइए। खैर, चलते हैं मेन खबर पर, जिस जो वीडियो जो खबर आपको बताने आया हूं, चलिए उसको बताते हैं। ये तो इनका रोज का काम है। यूपी बरेली एडिशनल कोर्ट के जज हैं रवि कुमार दिवाकर, पिछले दिनों खूब चर्चा में थे। किस बात के लिए चर्चा में थे? कोई बहुत बड़ा तोप नहीं मारा था इन्होंने। इन्होंने एक फैसला सुनाते वक्त, कानूनी पद पर बैठकर फैसला सुनाते वक्त uttar pradesh के मुख्यमंत्री की जमकर तारीफ की और किसी काम के लिए तारीफ नहीं की। तारीफ किस चीज के लिए की? अगर आपने नहीं सुना तो एक बार मैं पढ़कर बता देता हूं। रवि कुमार दिवाकर जी क्या कहे, जब कोई धार्मिक धार्मिक व्यक्ति सत्ता की कुर्सी पर बैठता है तब उसके अच्छे परिणाम होते हैं। दार्शनिक प्लूटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक ऑफ फिलोसफर किंग में कहा है कि हमारे नगर राज्यों में तब तक कष्टों का अंत नहीं होगा जब तक कि दार्शनिक राजा ना हो। आज न्याय का मतलब कानून है। उन्होंने आगे ये जो पूरा बात कहा कि जब तक धर्म से जुड़ा हुआ राजा, जो धार्मिक व्यक्ति होता है, वो सत्ता की कुर्सी पे नहीं बैठेगा, तब तक जो है दुख दर्द का अंत नहीं होगा जनता का। अगर सीएम योगी ना होते तो तौकीर राजा कुछ दिन पहले भी दंगा करा देते। उन्होंने साथ में क्या कहा कि जो वो फैसला सुना रहे हैं, जो फैसला सुना रहे हैं उसकी एक कॉपी बना, कॉपी जो है फैसले की एक कॉपी वो योगी जी को भी भेजा जाए ताकि उनको पता तो चले कि रवि साहब जो है उनकी तारीफ में कितना पुल बांधे हैं, उनके प्रचार प्रसार में कितना काम किए हैं, ये बात योगी जी को पता तो चले।
लेकिन मैंने शुरुआत में आपसे कहा कि दो शक्तियां दो भाग में बटेगी। जब भी ऐसे खतरे आएंगे, जब भी ऐसी बातें उठेंगी, हर संस्था दो भाग में बटेगी। एक जो नतमस्तक होगा, दूसरा जो लड़ेगा। अब ये दूसरा हिस्सा कौन है? दूसरा हिस्सा वही है जो मुख्य खबर है, जो मेन खबर आपको बताने आया हूं इस वीडियो में, वही दूसरा हिस्सा है। और दूसरा हिस्सा वो है जिसने एडिशनल जज, जो बरेली, बरेली के एडिशनल जज हैं रवि साहब जी, इनको जमकर फटकारा है। जो दूसरे हिस्से की बात है, जो लड़ रहे हैं उनकी, उसमें उसकी शुरुआत अगर इस नाम से नहीं करे, dy chandrachud साहब जो देश के अभी सीजेआई हैं supreme court के, तो नाइंसाफी होगी। चंद्रचूड़ साहब के लिए अगर बात कही जाए तो ये वही भगत सिंह के का जो बम फेंकने वाला कहानी था ना असेंबली में, उस कहानी से बड़ा मेल खाता है। क्या मेल खाता है? भगत सिंह ने असेंबली में बम उस जगह फेंका जो खाली जगह था, जिससे किसी को नुकसान ना पहुंचे, किसी व्यक्ति को जान माल का खर्चा खतरा ना हो। क्यों फेंका? बहरों को, बहरों को ना थोड़ा ऊंची आवाज की जरूरत पड़ती है कान में आवाज जाने के लिए। तो जो न्यायिक सिस्टम में, जो न्यायपालिका, जो जुडिशियरी सिस्टम है, उसमें जो लोग बहरे हो चुके हैं ना, जो अंधे बहरे होने का ढोंग कर रहे हैं जो भी लोग, उनके लिए सीजीआई साहब जो हैं वही ऊंची आवाज है। इनका जो सख्त रवैया देश देख रहा है, चाहे माहौल कुछ भी हो, इन पर शून्य भर का, सुई भर का जो है कोई असर नहीं हो रहा है। जिस काम के लिए जिस कुर्सी पर बैठे हैं उस कुर्सी की मर्यादा हर दिन और ऊंचा करने की कोशिश करते हैं। और इसलिए शायद जस्टिस राम मनोहर नारायण मिश्रा जी इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, राम मनोहर मिश्रा साहब, उन्होंने आज जो है रवि साहब को, जो योगी जी की तारीफ कर रहे थे, उनको जमकर फटकारा है। जी दोस्तों, लाइव लॉ की ये खबर देखिए, हेडलाइन क्या लिखा है? Unwarranted expressions containing political overtones. क्या मतलब हुआ? गैर जरूरत, गैर जिम्मेदाराना, जिसकी कोई जरूरत नहीं थी, ऐसे एक्सप्रेशन, ऐसे विचार व्यक्त किए गए जो रवि साहब ने योगी जी के तारीफ में, फैसले में जो तारीफ की थी लंबी चौड़ी, उस पर हाई कोर्ट, इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज राम जी कह रहे हैं unwarranted expressions containing political overtones, जिसकी जरूरत नहीं थी वैसे विचार इन्होंने व्यक्त किए अपने फैसले के दौरान, जो कि राजनीतिक भावनाओं से भरा पड़ा है, राजनीतिक गुणगान से भरा पड़ा है। अब आश्चर्य की बात है कि एक संवैधानिक पद पर बैठा जज क्यों राजनीतिक गुणगान से भरा हुआ फैसले में, अपने फैसले में राजनीतिक, किसी भी राजनीतिक विचारधारा या किसी भी व्यक्ति, राजनेता की तारीफ क्यों कर रहा है, क्यों भर भर के उसमें जो है अपने फैसले में वो सुना रहा है? ऐसा क्या लोभ है उनका कि जो न्यायिक ऑर्डर, जो न्यायिक प्रक्रिया के बाद जो है जो फैसला सुनाया जाता है वो सिर्फ जनता के लिए होता है, और इस तरह का जो ऑर्डर है वो जनता के बड़े हिस्से यानी काफी सारे लोगों को मिसगाइड करने वाला है। आगे इलाहाबाद हाईकोर्ट जो है, जो रवि साहब को कह रहे हैं, जिन्होंने योगी जी की तारीफ की, उनको कह रहे हैं कि इस तरह का फैसला जो है जनता को गुमराह करने वाला है। It is expected from judicial officer that he should use a very guarded expression while focusing upon the issue in hand and should not use observation which are tangent or aligned to the core issue. न्यायिक अधिकारी से यही उम्मीद किया जाता है कि वो अपने विचार या मुकदमे, जो मुद्दा है, जो केस है, उससे हटकर अपने विचार ना व्यक्त करें, वो मुद्दे पर अपना ध्यान केंद्रित रखें। तो दोस्तों, जस्टिस राम ने जो फटकार लगाई है, राम जी ने जो फटकार लगाई है योगी जी के पुल बांधने वाले जज रवि साहब को जो फटकार लगाई है, उस पर आप क्या विचार रखते हैं? किसी भी जज का या किसी भी संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति का किसी पार्टी के लिए, किसी नेता के लिए, किसी सत्ताधारी पार्टी के लिए इतना प्रेम होना कितना सही है? आपको क्या लगता है, इस तरह का होना चाहिए या अगर कोई संवैधानिक पद पर बैठा जज इस तरह की बातें करता है, किसी पार्टी से इतना प्यार दिखाता है, तो आपको क्या लगता है कि वो जज जिस कुर्सी पे वो बैठा है, न्याय की कुर्सी पर, वो उन मामलों में, कई मामलों में न्याय कर पाएगा, वो इंसाफ दे पाएगा जिसे किसी एक विचारधारा से इतना प्रेम हो?
ये आपको कमेंट बॉक्स में हमें बताना है, हमें लिखना है। और इसके साथ साथ आपसे एक शिकायत भी है, एक पर्सनल शिकायत है कि आप वीडियो को अंत तक तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। आपका सब्सक्राइब करना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और क्योंकि ये हमें हिम्मत देता है, कोई चार्ज नहीं है, कोई पैसा नहीं लगता। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि जो सच्ची पत्रकारिता इस तरह की खबरें सामने लाने के लिए जो हिम्मत चाहिए होती है वो इसी सब्सक्राइब से हमें मिलती है। तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे हमें अच्छा लगेगा, हमें और हिम्मत मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए देशनीति। फिर मिलते हैं नई रिपोर्ट के साथ। धन्यवाद।